Hello students, good morning everyone. Myself GUNWANT MANGNALE. Student, हम लोग आज जो न्यूमेरिकल डिस्कस करने जा रहे हैं वो है प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस रिगार्डिंग और ब्लड ग्रुप के रिगार्डिंग है यहाँ पे, या haemophilia सॉरी जेनेटिक डिसऑर्डर के रिगार्डिंग है। और जेनेटिक डिसऑर्डर में आपको पता है haemophilia जो है, ओके, हम यहाँ पे इसका सोल्यूशन देख रहे हैं। आपको यहाँ पे पूछा गया है haemophilia, पहले हम देखते हैं what is haemophilia. Haemophilia is also called as bleeder disease और is also called as royal disease. Okay, और इसमें क्या होता है haemophilia में ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर जो है आठ एंड नौ एब्सेंट होता है, इसीलिए उस पर्सन का ब्लड क्लॉट नहीं हो पाता और इसलिए उसको बोलते हैं अपन ब्लेडर डिसीज। ब्लेडर का मतलब ब्लीडिंग होता है। दूसरी बात, ये जो डिसीज़ है दैट इज़ यक्स लिंक्ड, ध्यान से सुनना, यक्स लिंक्ड रेसेसिव डिसीज़ है, यक्स लिंक्ड रेसेसिव डिसीज़ है। और इसमें क्या होता है, डिसीज जो ट्रांसफ़र होता है that is criss cross inheritance होता है इसमें। ओके, क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस होता है, मतलब grandfather to grandson disease carry होता है थ्रू हिज कैरियर डॉटर। ये हो गया जनरली आपको इंफॉर्मेशन दिया मैंने आपको। आपके न्यूमर के अंदर आपको यहाँ पे दो पेरेंट्स का ब्लड ग्रुप दिया गया है। क्या कौन से दो पेरेंट्स है? मदर जो दी है पहले, ओके, मदर का ब्लड ग्रुप क्या दिया आपको? मदर का ब्लड ग्रुप जो है carrier है, तो आपको पता है मदर का ब्लड ग्रुप carrier है, तो मदर का जीनोटाइप क्या ले रहा हूँ मैं, X X capital C X small C ले रहा हूँ क्योंकि मदर carrier है। इनटू, ओके, इनटू जो father है वो father है डिसीज्ड, मतलब यक्स स्मॉल सी वाई, क्योंकि मैंने बोला यक्स लिंक्ड डिसीज है, यक्स लिंक्ड डिसीज डिसीज है, वाई क्रोमोसोम के ऊपर इसका कोई जीन नहीं रहता है, तो हम इसको अगर, उम, सेपरेट करेंगे X capital C then X small C then ये हो गया मदर का, और ये father का क्या है एक्स स्मॉल सी वाई। इसको हम पुनीत चेकर बोर्ड के अंदर डाल के, पुनीत चेकर बोर्ड के अंदर डाल के अगर इसके नंबर चेक करेंगे, नंबर ऑफ इंडिविजुअल कितने आते हैं ये चेक करेंगे, तो आपको पता है हम अगर यहाँ पे हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकली अरेंज करेंगे, जनरली आपको पता है बाय द रूल मेल को हम हॉरिजॉन्टली अरेंज करते हैं, ओके, मेल को हम हॉरिजॉन्टली अरेंज करते हैं, तो यहाँ पे मेल ले रहा हूँ मैं एक्स स्मॉल सी वाई और फीमेल ले रहा हूँ X capital C X small C, क्योंकि carrier female है ना, तो क्या आ रहा है यहाँ पे answer X capital C X small C then X capital C Y, then X small C, X small C and last X small C Y. तो ये कितने इंडिविजुअल मिल गए आपको? यहाँ पे आपको इंडिविजुअल मिल रहे हैं टोटल, ओके, टोटल जो इंडिविजुअल आपको मिल रहे हैं यहाँ पे चार, और उसमें से क्या है, one is sufferer, one is sufferer. कौन है सफरर? ओके, फीमेल, एक फीमेल सफरर है ना। Okay, one female, one female क्या है, सफरर है। सफरर का मतलब ओके यह सफ़र होती है, मतलब उसको डिसीज होता है, उसका मतलब फिफ्टी परसेंट जो है, फिफ्टी परसेंट जो है फीमेल। क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, what is the probability of female child inheriting haemophilia. Female child के अंदर haemophilia होने के चांसेस क्या है? तो फीमेल चाइल्ड में ओके जो फीमेल चाइल्ड आपको दिया है उसमें से यहाँ पे दो फीमेल चाइल्ड है, उसमें से एक मतलब फिफ्टी परसेंट क्या है, सफरर है, एंड रिमेनिंग फिफ्टी परसेंट जो है ओके मतलब रिमेनिंग फिफ्टी परसेंट जो है that is carrier है, क्योंकि हम यहाँ पे फीमेल को हंड्रेड परसेंट कंसिडर कर रहे हैं ना, हंड्रेड परसेंट हम कंसिडर कर रहे हैं फीमेल को, तो इस फीमेल को अगर हम हंड्रेड परसेंट कंसिडर करते हैं तो उसमें से फिफ्टी परसेंट फीमेल जो है सफरर है और फिफ्टी परसेंट फीमेल जो है carrier है। यहाँ पे मेल की बात नहीं है, मेल का कुछ क्वेश्चन में पूछा भी नहीं है, क्वेश्चन में पूछा गया है फीमेल के बारे में, तो फीमेल में से पचास परसेंट फीमेल सफरर है, पचास परसेंट फीमेल carrier है, तो आपका जो आंसर आता है that is, that is answer आता है B according to your question and solution, uh, here given properly. Thank you for watching video.